हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो mpboard ने अब फिर से प्रश्न बैंक जारी किए हैं और आप सबको पता होगा कि 13 मार्च को जो अपडेट आया था उसमें कहा गया था कि mpboard ने जो ऑफिशियल वेबसाइट पर प्रश्न बैंक अपलोड कर रखे हैं उनसे प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे, उनसे पेपर नहीं बनेगा, क्योंकि जो प्रश्न बैंक mpboard की ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड हैं वो पुराने हैं और जो नया पैटर्न आपका आया था उस पैटर्न पर बेस्ड है। और अब mpboard ने फैसला लिया था कि आपकी जो परीक्षा है वो पुराने पैटर्न पर होंगी और 9 मार्च को संशोधित ब्लूप्रिंट जारी किया गया है और इसके बाद संशोधित प्रश्न बैंक भी जारी किए गए हैं। वही प्रश्न बैंक आज हम लेकर आए हैं और आज के इस वीडियो में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, कहाँ से डाउनलोड करना है, सभी चीज़ें यहाँ पर हम क्लियर करेंगे। और इसके साथ साथ मैं आप सभी को बता दूं कि प्रश्न बैंक जो अभी जारी किए गए हैं ये आपको mpboard की ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को नहीं मिलेंगे। mpboard की एक दूसरी वेबसाइट है बिमर्स पोर्टल, जो टीचर्स के लिए है, वहां पर आपको प्रश्न बैंक देखने को मिलेंगे। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। और स्टूडेंट्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को Subscribe कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि जब भी हम mpboard से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करें तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश प्रश्न बैंक विद्यार्थी हेतु अध्यापन सामग्री। तो यहाँ पे देखिए सत्र 2020 कक्षा 10वीं विषय विज्ञान का प्रश्न बैंक अभी हमारे पास है और सभी सब्जेक्ट के हैं और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, वहाँ से किस तरीके से डाउनलोड करना है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। सबसे पहले आप प्रश्न बैंक को देखिए। तो यहाँ पर जो प्रश्न बैंक अभी जारी किए गए हैं, चाहे क्लास नाइन्थ के हों या फिर टेंथ के हों या फिर एलेवेंथ या फिर ट्वेल्थ, और क्लास नाइन्थ, टेंथ, एलेवेंथ, ट्वेल्थ चारों क्लास के लिए प्रश्न बैंक जारी होंगे और अभी फ़िलहाल क्लास नाइन्थ, टेंथ, एलेवेंथ के लिए जारी कर दिए गए हैं और क्लास ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट्स हैं इनके लिए हो सकता है 2 से 3 दिन बाद प्रश्न बैंक अपलोड कर दिए जाएं। और कहां पे अपलोड होंगे इसके बारे में भी आज आपको जानकारी मिलने वाली है। तो सबसे पहले देखिए यहां पर प्रश्न बैंक कुछ, कुछ इस तरीके।
सभी छात्रों के लिए डाउटनट की तरफ से बवाल ऑफर आया है। अगर आप कक्षा नौवीं और दसवीं के पूरे सिलेबस को पढ़ना चाहते हैं तो तीस हज़ार का सिलेबस मात्र तीन हज़ार रुपये में और कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं के छात्रों के लिए पचास हज़ार का सिलेबस मात्र पाँच हज़ार रुपये में। इसके साथ साथ डाउटनट ऐप पर आपको सभी सब्जेक्ट के वीडियो लेक्चर, होमवर्क, डाउट के समाधान, टीचर नोट्स, पिछले साल के सॉल्व पेपर, क्विज और लास्ट में पूरे कोर्स का रिवीजन कराया जाएगा। और डिस्क्रिप्शन में जो आपको लिंक दी गई है उस पर क्लिक करके आप Study Gear कूपन कोड का यूज़ करते हैं और कोर्स को परचेस करते हैं तो आपको इंस्टेंट फाइव हंड्रेड रुपीज़ का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो जल्दी से जाइए और कोर्स को परचेस कीजिए, तैयारी में लग जाइए।
से हैं। और आगे यहाँ पे ब्लूप्रिंट देखने को मिलेगा 2019-20, यहाँ पे देखिए ब्लूप्रिंट है। इसके बाद आगे देखिए 2019-20 का मीन्स पुराना ब्लूप्रिंट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसके बाद आगे देखिए यहाँ पे देखिए 10वीं विज्ञान इस तरीके से प्रश्न बैंक देखने को मिलेगा। इसके बाद आगे यहाँ पे देखिए इकाई के बारे में जानकारी दी गई है और यहाँ पे सरल से कठिन की ओर और यहाँ पे देखिए ब्लूप्रिंट प्रश्न बैंक मीन्स जो ब्लूप्रिंट आपका 2020-21 का है, मीन्स अभी 2021 में जो आपकी परीक्षा होने वाली है, इसका जो ब्लूप्रिंट है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। पूरा ब्लूप्रिंट यहाँ पे दिया गया है, चैप्टर वाइज यूनिट वाइज यहाँ पे ब्लूप्रिंट है। इसके बाद आगे देखिए यहाँ पे जो ब्लूप्रिंट mpboard ने जारी किया था वो यहाँ पे ब्लूप्रिंट आपको देखने को मिलेगा। 9 मार्च यहाँ पे डेट भी डली हुई है, 9 मार्च को जो ब्लूप्रिंट जारी किया गया है। इसके बाद आगे देखिए यहाँ पे जो चैप्टर्स हटाए गए हैं, जो यूनिट कम की गई हैं, जो टॉपिक कम किए गए हैं, उनके बारे में यहाँ पे पूरी जानकारी दी गई है। इसके बाद आगे स्टूडेंट्स यहाँ पे देखिए रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण। अब यहाँ से प्रश्न बैंक आपके शुरू हो जाते हैं, जो चैप्टर्स हैं वो यहाँ से शुरू हो जाते हैं। तो जो चैप्टर फर्स्ट है रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण, उसके क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहले देखिए पहला प्रश्न यहाँ पे है, दूसरा प्रश्न, तीसरा। तो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव टाइप जो क्वेश्चन है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे देखिए इस पार्ट से एक वस्तुनिष्ठ तथा एक अंक, एक चार अंक का प्रश्न आना है। तो यहाँ पे जो आपका नया ब्लूप्रिंट जारी किया गया है, संशोधित ब्लूप्रिंट जारी हुआ है, उसी के आधार पर इन प्रश्न बैंक को तैयार किया गया है। मीन्स संशोधित ब्लूप्रिंट के साथ साथ संशोधित प्रश्न बैंक जारी किए गए हैं और क्लास नाइन्थ, टेंथ, एलेवेंथ के लिए अभी जारी हो चुके हैं। क्लास ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट्स हैं आपके लिए जल्द जारी हो जाएंगे, वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा चैनल पर। और इसके बाद देखिए यहाँ पे एक एक मार्क्स वाले जो क्वेश्चन आने हैं उनके बारे में यहाँ पे जानकारी दी गई है। मीन्स जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेंगे, देखिए वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछा जाएगा एक यहाँ से, तो यहाँ पर वस्तुनिष्ठ प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद दीर्घ उत्तरीय प्रश्न मीन्स चार अंक के लिए यहाँ पर प्रश्न दिए गए हैं। आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पर प्रश्न दिए गए हैं। इसके बाद यहाँ पे देखिए टोटल कितने प्रश्न दिए गए हैं यहाँ पे देखेंगे हम, तो यहाँ पे देखिए पंद्रह प्रश्न दिए गए हैं। सबसे पहले तो दस प्रश्न आपको देखने को मिले एक एक अंक वाले, इसके बाद पंद्रह प्रश्न चार चार अंक वाले। अब यहाँ पे पंद्रह प्रश्न में से कोई एक प्रश्न पूछा जाएगा और आपका जो पेपर है वो इन्हीं में से बनेगा यहाँ पे। और इसके बाद देखिए अध्याय दूसरा यहाँ पे अम्ल क्षार एवं लवण मीन्स जो सेकंड यूनिट है आपकी सेकंड चैप्टर है वो यहाँ से शुरू हो जाता है। इसी तरीके से पूरा प्रश्न बैंक है और इसी तरीके से सभी सब्जेक्ट के प्रश्न बैंक जारी किए गए हैं। और यहाँ पे देखिए इस अध्याय से एक पाँच अंक का प्रश्न आना है। मीन्स यहाँ पे सभी चीज़ें दी गई हैं कि कितने अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे इस चैप्टर से, और प्रश्न भी दिए गए हैं कि कौन-कौन से प्रश्न आपको करना है। तो mpboard ने फाइनली इस बार अच्छा प्रश्न बैंक है जो यहाँ पे अच्छी तरीके से प्रश्न बैंक को अपडेट किया है और अच्छी तरीके से यहाँ पे जारी किए गए हैं। मीन सभी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल रही हैं, पिछली बार की तरह नहीं है। इस बार जो प्रश्न बैंक जारी किए गए हैं इसमें ब्लूप्रिंट भी दिया है, टॉपिक भी दिए हैं, कौन-कौन से टॉपिक हटाए गए हैं, कौन-कौन से टॉपिक इस बार पूछे जाएंगे। मीन्स पूरी जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और अब हम बात करते हैं कि किस तरीके से आपको डाउनलोड करना है।
तो देखिए स्टूडेंट्स, आप चाहे क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट हो, टेंथ के हो, एलेवेंथ के हो, आप विमर्श पोर्टल से तो डाउनलोड कर पाएंगे, लेकिन उसके ऊपर एक अलग से वीडियो आएगा कि विमर्श पोर्टल पर किस तरीके से डाउनलोड करना है। अभी हम आपको बताते हैं कि देखिए, सबसे पहले डिस्क्रिप्शन में आपको जाना है या फिर कमेंट बॉक्स में आप देख सकते हैं, वहाँ पर आपको लिंक मिलेगी question bank पीडीएफ डाउनलोड, इस तरीके से लिखा होगा। आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने पीडीएफ ओपन हो जाएगा, वेबसाइट आ जाएगी। अब वेबसाइट पर आपके सामने एक टेबल दिखेगी आपको, वहाँ पर सब्जेक्ट लिखे होंगे and click here to download लिखा होगा। आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। तो वहाँ से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन में है तो जाके डाउनलोड कीजिए। और कोई भी समस्या हो या फिर दिक्कत हो तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। और क्लास ट्वेल्थ के जैसे ही प्रश्न बैंक आएंगे आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। आप लोग हमारे साथ जुड़े, बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमें सपोर्ट करते रहिए।